यूरोपीय देश स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री रॉबर्ट फिको पर इकहत्तर साल के हमलावर ने जानलेवा हमला किया। हमलावर ने उन पर पाँच गोलियाँ दागी, जिसमें से एक गोली उनके पेट में लगी। पीएम को तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहाँ साढ़े तीन घंटे तक उनकी सर्जरी चली। फ़िलहाल वो खतरे से बाहर हैं। वहीं अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने हमले की निंदा की है और प्रधानमंत्री के जल्द ठीक होने की कामना की है। एंटनी ब्लिंकन ने बताया कि स्लोवाकिया में अमेरिकी दूतावास लगातार इस पर नज़र बनाए हुए है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने कहा कि मैं ये खबर सुनकर हैरान हूँ और इस मुश्किल घड़ी में उनके परिवार के साथ हूँ।